आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फ़ोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस केस में हमें बताना है कि वर्ल्ड विंड का स्पीड हाई क्यों होता है। तो आप देखो वर्ल्ड विंड हमारा क्या होता है? अगर आप tornado लो तो tornado हमारा ऐसा कुछ होता है कि अपर सरफेस पे उसका सरफेस एरिया बहुत ज़्यादा होता है और जैसे जैसे वो नीचे आता है वो एक कोन की शेप का कोनिकल शेप का हो जाता है और यहाँ पे आके वो एंड हो जाता है। वर्ल्ड विंड में क्या होता है, ये जो आप इसका विड्थ देख रहे हो उतना नहीं रहता, इनफैक्ट ये बहुत पतला सा होता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो विंड का क्लस्टर होता है वो इस एक्सिस के अबाउट रोटेट करता है, जो इसके सर्फ ये जो ओपन एंड होता है उसके प्लेन के परपेंडिकुलर होता है, उस एक्सिस के अबाउट ये रोटेट करता है ओमेगा डैश है। और अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे एंगुलर मोमेंटम इनिशियली आप क्या लिखोगे, अभी जो इस विंड क्लस्टर का मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा आई इंटू ओमेगा डैश, जिससे वो अभी रोटेट कर रहा है। अब ये मासेस जो हैं इसके वो क्लोज आके एक वर्ल्ड विंड बना देते हैं और ये वर्ल्ड विंड की स्पीड चेंज हो जाती है ओमेगा डबल डैश। तो यहाँ पे आप एंगुलर मोमेंटम बोलोगे I dash into omega double dash. अब आप देखो ये हमारा जो होता है वो इंटरनल प्रेशर चेंजेस के कारण ये चेंज होता है। तो आप देख सकते हो एक्सटर्नल यहाँ पे हमारा फोर्स नहीं काम करता है, टॉर्क एक्सटर्नल फिर क्या होगा ज़ीरो, और टॉर्क एक्सटर्नल ज़ीरो होगा तो आप बोलोगे कि एंगुलर मोमेंटम हमारा कंजर्व रहेगा। तो यहाँ पे भी एंगुलर मोमेंटम हमारा कंजर्व रहेगा। तो ये जो वर्ल्ड विंड बनने से पहले जो एंगुलर मोमेंटम था वो बनने के बाद होगा। तो इन दोनों को आप इक्वेट करोगे तो आपके पास क्या आएगा, I omega dash is equal to I dash omega double dash. यहाँ से ओमेगा डबल डैश हमारा क्या आएगा, I omega dash by I dash. अब आप देखो ओमेगा में हमें कंपेयर करना है तो हमें आई आई डैश के बारे में पता होना चाहिए, रेशियो के बारे में। तो आपको पता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमारा फंक्शन होता है मास का और उसके एक्सिस से डिस्टेंस के स्क्वायर का। तो इस केस में यानी सेकंड केस में मासेस एक्सिस के बहुत क्लोज हैं तो ये आर फैक्टर उतना बड़ा नहीं है, पर यहाँ पे मासेस हमारे एक्सिस से काफ़ी दूर पे हैं तो यहाँ पे आर फैक्टर ज़्यादा बड़ा है। जहाँ पे आर फैक्टर ज़्यादा बड़ा है वहाँ पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमारा ज़्यादा आएगा। तो इस केस में हमारा मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज़्यादा आएगा, यानी I greater than I dash हो जाएगा। तो अगर I greater than I dash हो जाएगा तो आप बोल सकते हो omega double dash is greater than omega dash. और ये tornado का विंड tornado विंड का एंगुलर स्पीड है और जब वो वर्ल्ड विंड में चेंज हो जाता है, तब ये हमारा उससे इंक्रीज हो जाता है। प्लस आप देख सकते हो कि ये बहुत पतला सा होता है तो काफ़ी टाइम्स स्मॉलर होता है। इससे आप डायरेक्टली बोल सकते हो कि ओमेगा डबल डैश हमारा, यानी वर्ल्ड विंड में जो स्पीड होता है वो मेनी टाइम्स ग्रेटर देन जो इनिशियल tornado होता है, उससे बहुत ज़्यादा होता है। तो इसका रीज़न आपका आपको एक लाइन में बोलना है तो आप law of conservation of angular momentum बोल सकते हो।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।